नमस्कार, मैं हूं प्रिया। आज है 9 मई। चलिए जानते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों को। Bihar में फिर से covid-19 के मरीज की रफ्तार बढ़ी। बीते दिन Bihar में covid-19 के मरीजों की रफ्तार एक बार फिर से बढ़ गई है, जिसके बाद राज्य में प्रभावितों का आंकड़ा पाँच सौ उनासी पर पहुंच गया है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए छठे अपडेट तक Bihar में उनतीस नए मरीज पाए गए हैं, जिसमें अगर प्रभावित क्षेत्रों की बात करें तो samastipur, Darbhanga, saharsa, katihar, supaul, Khagaria, east champran, banka, Bhagalpur, begusari, nalanda, nawada, Patna, khajpura के रहने वाले हैं। जिसके बाद स्वास्थ्य मंत्रालय ने आनन फानन में प्रभावित इलाकों में सैनिटाइजेशन की प्रक्रिया को तेज करवाने की अपील की है। साथ ही लोगों की आवाजाही को पूरी तरीके से बंद करने का भी ऐलान जारी किया है। samastipur में covid-19 के एक साथ आए छह मामले, जहां केंद्र सरकार ने कुछ दिनों पहले samastipur को ग्रीन जोन में डाला था, वहीं अब बीते दिन स्वास्थ्य मंत्रालय के पहले अपडेट में एक साथ samastipur जिले में छह covid-19 प्रभावित व्यक्ति पाए गए हैं, जिसके बाद Bihar में प्रभावितों का आंकड़ा पाँच सौ सत्तर को पार कर चुका है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार पाए गए सभी मरीज में से चार रोसड़ा के हैं और दो हसनपुर के रहने वाले बताए जा रहे हैं। Bihar के अड़तीस जिलों में से पैंतीस covid-19 की चपेट में। जहां Bihar में covid-19 के फैलने के असर को सामान्य माना जा रहा था, वहीं Bihar के अड़तीस जिलों में से पैंतीस covid-19 की चपेट में आ चुके हैं, जिसने सरकार और स्वास्थ्य विभाग की परेशानी बढ़ा रखी है। वहीं पैंतीस जिलों में मिले covid-19 प्रभावितों की संख्या को मिला दे तो अब Bihar में प्रभावितों की कुल संख्या पाँच सौ सत्तर को पार कर चुकी है। वहीं बीते दिन पाए गए मामलों की बात करें तो सबसे ज्यादा प्रभावित samastipur जिले में पाए गए थे। विशेष ट्रेन से अपने घर पहुंचे प्रवासी मजदूरों ने किया अपनी खुशी जाहिर। दूसरे राज्य में फंसे श्रमिकों को वापस लाने के लिए केंद्र सरकार द्वारा चलाई गई ट्रेन से हर दिन प्रवासी मजदूर अपने अपने राज्य पहुंच रहे हैं। वहीं बीते दिन महाराष्ट्र के नागपुर से भी एक हजार प्रवासियों को लेकर विशेष ट्रेन मुजफ्फरपुर पहुंची। अपने गांव पहुंचने पर इन लोगों की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। घर पहुंच के गए सभी मजदूर भावुक हो गए। कुछ ने तो अपनी खुशी जमीन को चूमकर जाहिर की। हालांकि स्पेशल ट्रेन से पहुंचने के बाद इन सभी लोगों की सैनिटाइजेशन की प्रक्रिया को करवाया गया, जिसके बाद ही इन्हें अपने घर जाने की अनुमति दी गई। अब होगी Bihar में अस्सी बालू घाटों की बंदोबस्ती। Bihar में जल्द ही अस्सी बालू घाटों की बंदोबस्ती होने वाली है। Patna, bhojpur समेत अन्य जिलों में घाटों की बंदोबस्ती मई में ही पूरी करने की तैयारी शुरू कर दी गई है। बंदोबस्ती की सारी प्रक्रिया ऑनलाइन पूरी की जाएगी, जिसके तहत bhojpur और Patna जिले के सोन नदी के किनारे लाल बालू निकालने के लिए चालीस घाटों की बंदोबस्ती होगी, तो वहीं Patna से गंगा नदी में सफेद बालू के लिए भी बंदोबस्ती की प्रक्रिया को शुरू करवाया जाएगा। इससे पहले सत्रह अप्रैल को नीलामी होने के कारण बाईस मई को फिर से ई नीलामी की प्रक्रिया शुरू की गई थी। Bihar में मीडिया कर्मियों को भी कराना होगा कोरोना का टेस्ट। Bihar में मौजूदा सभी मीडिया कर्मियों को अब covid-19 की जांच करवाना अनिवार्य हो गया है, जिसको लेकर स्वास्थ्य विभाग ने निर्देश जारी कर दिया है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने एक मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान कहा कि इस मुश्किल घड़ी में भी मीडिया कर्मी कवरेज करने में जुटे हुए हैं, उनकी जांच की पहल की जानी चाहिए। आपको बता दें, कुछ दिनों पहले मुंबई के कुछ मीडिया कर्मियों में covid-19 पॉजिटिव पाया गया था। इसकी शुरुआत सोमवार से की जाएगी, जहां पर Patna के पीएमसीएच में सभी मीडिया कर्मियों की जाँच करवाई जाएगी, जिसके लिए पीएमसीएच को आवश्यक दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं।
कृषि इनपुट अनुदान योजना के लिए 20 मई तक आवेदन करने की है तारीख। सभी किसानों के लिए अहम सूचना। बेमौसम बरसात के तहत जिन भी किसानों की फसल बर्बाद हुई है, सरकार ने उन्हें कृषि इनपुट अनुदान योजना के तहत राशि मुहैया कराने का ऐलान जारी किया है। वहीं सभी किसानों से आग्रह करते हुए कृषि इनपुट अनुदान योजना के लिए बीस मई तक आवेदन करने की अपील की गई है, जिसके तहत अब Patna, nalanda, bhojpur, Buxar, Rohtas, Aurangabad, गोपालगंज, मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण, Darbhanga, samastipur, munger, शेखपुरा, लखीसराय, Bhagalpur, भभुआ, gaya, जहानाबाद, arwal, nawada, banka, मधेपुरा तथा kishanganj के एक सौ छियानवे प्रखंडों के छोटे किसानों को कृषि इनपुट अनुदान योजना का लाभ प्राप्त करने का एक और मौका दिया गया है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि रैंडम टेस्टिंग से ही कोविड 19 को रोकने में हम हो पाएंगे कामयाब। Bihar में लगातार कोविड 19 प्रभावितों की संख्या बढ़ती जा रही है। वहीं इसी बीच Bihar सरकार ने कोविड 19 के रोकथाम के लिए सुझाव देते हुए रैंडम टेस्टिंग और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग करवाने का सुझाव दिया है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह भी साफ कहा है कि जांच में तेजी लाने के लिए सभी जिला अस्पतालों में टूनेट किट्स की उपलब्धता को सुनिश्चित करवाया जाए ताकि पूरी व्यवस्था का ध्यान रखा जाए, साथ ही ज्यादा से ज्यादा लोगों की जाँच भी हो सके। वहीं कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग को भी महत्वपूर्ण बताते हुए उन्होंने कहा कि वर्तमान समय में कोविड 19 की चेन को तोड़ना आवश्यक है। Bihar में राशन कार्ड धारियों को मुफ्त में दी जाएगी दाल। Bihar में सभी राशन कार्ड धारियों को एक किलो मुफ्त दाल देने का ऐलान जारी किया गया है, जिसके तहत मुफ्त में बांटी जाने वाली दाल की आपूर्ति सहकारी खरीद संस्थान नेफेड करने वाली है, जिसके तहत लगभग सत्रह हजार टन दाल राज्य के नेफेड के ग्यारह गोदामों में उपलब्ध हो गए हैं। इतना ही नहीं, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग ने सभी जिलों के डीएम और प्रमंडलीय आयुक्त को पारदर्शी तरीके से दाल उठाव कराने का निर्देश जारी किया है। Bihar के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने कहा, जनता के लिए पुलिस हर समय है उपलब्ध। Bihar के डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे कोविड 19 के इस माहौल में बढ़ चढ़ कर लोगों की सहायता में लगे हुए हैं। वहीं बीते कुछ दिनों से डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे खुद ही रेड जोन वाले इलाकों का जायजा ले रहे हैं। वहीं इसी बीच डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने हाल ही में सभी पुलिसकर्मियों की तारीफ करते हुए मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान कहा कि पूर्व में पुलिस की बिगड़ी छवि कोविड नाइन्टीन की इस घड़ी में पूरी तरह से सकारात्मक दिखाई दे रही है। ऐसी परिस्थिति होने की वजह से अपनी जान की परवाह किए बिना ड्यूटी पर पूरी तरह से काम कर रहे हैं और किसी भी कीमत पर जनता पर हुकूमत नहीं कर रहे हैं, बल्कि सेवा के रूप में काम कर रहे हैं और आगे भी इसे बरकरार रखना है। पटनावासियों को इस बार पानी की कमी नहीं सताएगी। कोविड 19 के कारण बंद के माहौल में इस बार Bihar का मौसम कुछ बदला बदला नजर आने वाला है। मौसम विभाग की माने तो इस बार गर्मी में पटनावासियों को पानी की कमी नहीं सताएगी। अप्रैल महीने में राजधानी का वाटर लेवल 70 से 75 फीट के करीब रहता है, जबकि इस साल वाटर लेवल 55 फीट है, जो कि पिछले साल की अपेक्षा में इस साल वाटर लेवल 20 फीट ऊपर है। चार साल में पहली बार शहर का वाटर लेवल नॉर्मल हुआ है। वर्ष 2015-16 में वाटर लेवल 55 फीट से आसपास था। वाटर लेवल नीचे नहीं जाने के लिए लोगों को इस बार पानी की समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। वहीं विशेषज्ञों की माने तो बंद में पानी की कम खपत होने तथा अप्रैल व मई में हुई बारिश ने वाटर लेवल को बरकरार कर दिया है।
Bihar के बारह विभागों ने की तीन लाख चौवालीस हजार योजना की शुरुआत। कोविड 19 का संक्रमण लगातार फैलता जा रहा है। इसे रोकने के लिए लगाए गए बंद के कारण लाखों लोग अपने घर लौटने पर मजबूर हो गए हैं। दूसरे राज्य में फंसे Bihar के लोग रोज श्रमिक स्पेशल ट्रेन से अपने घर पहुंच रहे हैं। बीते दिन भी बीस ट्रेन से लगभग बीस हजार लोग Bihar के अलग अलग जिलों में पहुंचे थे। इसी बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सभी प्रवासी श्रमिकों को यहीं रोजगार देने के लिए लगभग बारह विभागों की तरफ से तीन लाख चौवालीस हजार योजनाओं की शुरुआत की है, जिसके तहत एक करोड़ चालीस लाख कार्य दिवस का सृजन किया गया है। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सभी विभागों के प्रमुखों से साफ तौर पर यह कहा है कि प्रवासी मजदूरों के स्किल सर्वे से प्राप्त प्रोफाइल के अनुसार रोजगार सृजन की तैयारी करें। अब विधायकों के जिम्मे सौंपी गई है उनके इलाके की सड़क। पथ निर्माण मंत्री ने अपनी तरफ से सभी विधायकों को आदेश जारी करते हुए अपने इलाके की सड़कों पर नजर बनाए रखने की अपील की है, जिसके तहत सड़क निर्माण और मरम्मत में अगर कुछ भी अनदेखी की गई है तो ठेकेदार के खिलाफ तुरंत ही सख्त से सख्त कदम उठाए जाने की भी बात कही गई है। पथ निर्माण विभाग ने कहा है कि Bihar विधानसभा के सभी सदस्य अपने अपने इलाके की सड़क पर नजर रखें, जिसके तहत पथ निर्माण विभाग ने साफ तौर पर यह कहा है कि Bihar विधानसभा के सभी सदस्य अपने अपने इलाके की सड़कों पर नजर रखेंगे। आपको बता दें, इस वित्तीय वर्ष में तेरह हजार किलोमीटर से अधिक सड़कों की मरम्मत की जानी है, जिसके लिए पथ निर्माण विभाग ने इकहत्तर पैकेज में इसका बंटवारा कर दिया है। शरद यादव ने Bihar के बाहर फंसे अप्रवासियों को लेकर दी अपनी प्रतिक्रिया। पूर्व सांसद शरद यादव ने बीते दिन Bihar के बाहर फंसे अप्रवासियों को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार की गलत नीतियों के कारण महानगरों से पैदल ही लोग अपने घरों को जाने पर मजबूर हो गए हैं। ऐसे प्रवासी मजदूर के रास्ते में सामाजिक संगठनों और सभी देशवासी मदद करें। कोविड 19 के इस माहौल में लागू तीसरे चरण के बंद के दौरान सरकार द्वारा अप्रवासी मजदूरों को उनके गृह जिले तक भेजने की घोषणा को अब तक अमल में नहीं लाए जाने के कारण मजदूर पैदल ही निकल रहे हैं। सरकार को अपनी जिम्मेदारी सही ढंग से निभाने की जरूरत है। हालांकि केंद्र सरकार के आदेशानुसार विभिन्न जिलों से श्रमिक स्पेशल ट्रेन का परिचालन करवाया जा रहा है, जिससे हजारों की संख्या में हर दिन Bihar में प्रवासी मजदूर और छात्र लौट रहे हैं। Bihar के गांव से स्टोरी शेयर कर रही है रतन राजपूत। कोविड 19 के कारण बंद के ऐलान के बाद Bihar की अदाकारा रतन राजपूत Bihar के एक गांव में ही फंस गई है, जिसके बाद उनकी तस्वीर सोशल मीडिया पर आए दिन देखने को मिल जाती है। वहीं रतन राजपूत खुद भी गांव से अपनी तस्वीर और वीडियोस को शेयर करती रहती हैं, जिसके तहत एक वीडियो में उन्हें चूल्हे पर कढ़ी चावल बनाते देखा गया है। वहीं बीते दिन शेयर किए गए वीडियो में रतन राजपूत ने बताया कि लाइट नहीं है और चूल्हा एक बार फिर से बारिश की वजह से भीग गया है, तो राशन लेने गई तो सत्तू, चना, मूंग, पोहा और मुरमुरे लेकर आ गई हूँ। अगर किचन में ये सब चीजें मौजूद है तो कोई भूखा नहीं रह सकता है। अपने इस वीडियो में रतन राजपूत ने सभी लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की भी खास अपील की है। Bihar में कोविड 19 के बढ़ते स्तर को देखते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्वारंटीन सेंटर को लेकर सभी अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसके तहत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अधिसूचना जारी करते हुए यह आदेश जारी किया है कि आइसोलेशन वार्ड में रह रहे किसी भी आम नागरिक की तरफ से कोई भी शिकायत नहीं आनी चाहिए। लोगों की सहूलियत के हिसाब से व्यवस्था करवाई जाए, साथ ही उनके खाने पीने और रहने का भी खास ध्यान रखा जाए। इसके साथ ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि एसओपी के अनुरूप वहां की व्यवस्था होनी चाहिए। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि पंचायत स्तरीय क्वारंटीन सेंटर पर भी प्रखंड स्तर की व्यवस्था रखी जाए।
आज 12 श्रमिक स्पेशल ट्रेन पहुंचेगी Bihar. Bihar पहुंचने वाले प्रवासी मजदूर और छात्रों की आवाजाही लगातार जारी है। बीते दिन जहां 17 ट्रेन प्रवासी मजदूरों को लेकर Bihar पहुंची थी, वहीं आज 12 ट्रेन प्रवासी मजदूरों के साथ Bihar पहुंचने वाली है, जिसके बाद Bihar पहुंचे इन सभी मजदूरों और छात्रों की स्क्रीनिंग की प्रक्रिया करवाई जाएगी। उसके बाद वहां से उन्हें उनके गृह जिले में भेजा जाएगा। Bihar में कोरोना मरीजों के स्वस्थ होने में हुआ इजाफा। Bihar में जहां एक तरफ कोविड 19 के मामले में बढ़ोतरी देखी जा रही है, वहीं दूसरी तरफ Bihar में स्वस्थ होने वालों का आंकड़ा भी काफी ज्यादा बढ़ता जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए अधिसूचना के अनुसार बीते दिन राज्य में उनचास और मरीजों ने कोविड 19 की परीक्षा पास कर ली है, जिसके बाद राज्य में कुल मिलाकर दो सौ सड़सठ लोग कोविड 19 की परीक्षा को पास कर चुके हैं, जिसके बाद स्वास्थ्य मंत्रालय ने राहत की सांस ली है। वहीं स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी अधिकारियों को अधिसूचना जारी करते हुए राज्य में कोविड 19 प्रभावित व्यक्तियों की चेन का जल्द से जल्द पता लगाने का भी आदेश जारी किया है। Bihar में कम दामों में मिलेगा लोगों को सैनिटाइजर। कोविड 19 जहां एक तरफ Bihar में लगातार बढ़ता जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ Bihar में सैनिटाइजर बनाने की कोई यूनिट फिलहाल उपलब्ध नहीं है। हालांकि पिछले महीने स्वास्थ्य मंत्रालय ने सैनिटाइजर बनाने के लिए 10 लाइसेंस मुहैया करवा दिए हैं, जिसके बाद स्वास्थ्य मंत्रालय ने उम्मीद जताई है कि आने वाले समय में सैनिटाइजर बनाने की प्रक्रिया में तेजी आएगी और कम दामों में लोगों को सैनिटाइजर उपलब्ध मिलेगा। Bihar के पंद्रह रेलवे स्टेशन बनेंगे कोरोना केयर सेंटर। कोविड 19 के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए रेलवे विभाग ने राज्यों के साथ हाथ मिलाने का ऐलान जारी किया है, जिसके तहत पहले तो रेलवे ने कई सारे आइसोलेशन वार्ड बनाने में मदद की थी, वहीं अब रेलवे पंद्रह रेलवे स्टेशन को कोविड 19 केयर सेंटर में बनाने की मुहिम को तेज कर रहा है, जिसके तहत Bihar राज्य में बरौनी, Darbhanga, जयनगर, मुजफ्फरपुर, नरकटियागंज, Patna जंक्शन, रक्सौल, saharsa, samastipur, सीतामढ़ी, सोनपुर, जमालपुर, छपरा, Siwan एवं katihar सहित कुल पंद्रह स्टेशनों पर स्वास्थ्य देखभाल सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएंगी। इसकी जानकारी केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की तरफ से जारी की गई है। अगले हफ्ते प्रवासी बिहारियों की वापसी की बढ़ेगी रफ्तार। केंद्र सरकार के आदेशानुसार Bihar में सभी प्रवासी वापस लौटने लगे हैं। हालांकि अब तक हजारों प्रवासी Bihar राज्य पहुंच चुके हैं, लेकिन आने वाले एक हफ्ते में प्रवासियों की आवाजाही की संख्या में बढ़ोतरी की उम्मीद जताई गई है, क्योंकि अगले हफ्ते में Bihar के लिए एक सौ चौंतीस ट्रेनों के परिचालन की अनुमति दी गई है, जिससे कि भारी संख्या में मजदूरों की आवाजाही का अनुमान लगाया जा रहा है, जिससे कि सत्तर ट्रेन Bihar में पहले ही आ चुकी है। वहीं वहीं शेष बची ट्रेन अगले हफ्ते आने लगेंगी, जिसमें ज्यादातर ट्रेन गुजरात से आने वाली है। वहीं कर्नाटक से नौ नई ट्रेनों की मंजूरी दी गई है। वहीं बीते दिन गुजरात के विभिन्न शहरों से सोलह ट्रेन Bihar पहुंच चुकी है। सीबीएसई के बारहवीं और दसवीं एग्जाम की आई तारीख। सीबीएसई की दसवीं और बारहवीं कक्षाओं की बची हुई परीक्षाओं को लेकर तारीख जारी कर दी गई है, जिसके तहत बची हुई सभी परीक्षाओं को एक से पंद्रह जुलाई तक आयोजित करवाया जाएगा, जिसकी जानकारी केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने दी है। वहीं आयोजित होने वाली परीक्षा को लेकर उन्होंने सभी विद्यार्थियों को शुभकामनाएं भी दी हैं, जिसके बाद अब छात्रों को सीबीएसई एग्जाम जुलाई दो हज़ार बीस डेट शीट का इंतजार रहेगा।
प्रशांत किशोर ने केंद्र और राज्य सरकार पर की टिप्पणी। मशहूर राजनीतिज्ञ प्रशांत किशोर ने एक बार फिर से केंद्र सरकार और राज्य सरकार पर टिप्पणी की है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि मजदूरों की सहायता में विफल रही सरकार ने अब सभी प्रवासी मजदूरों को उनके भाग्य और समाज के दया पर छोड़ दिया है। बिना नाम वाले प्रवासी मजदूरों को मात्र उनके जीने और जान गंवाने के आंकड़ों तक सीमित कर दिया गया है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि कुछ अपवादों को छोड़ दे तो केंद्र और राज्य सरकार दोनों ने ऐसे मजदूरों को भाग्य के हाथ में सौंप दिया है। जियो फोन यूजर भी अब कर पाएंगे Arogya Setu ऐप को डाउनलोड। सभी जियो फोन यूजर के लिए अहम सूचना। भारत सरकार द्वारा contact tracing app Arogya Setu अब जियो फोन के लिए भी रोल किया जा रहा है। हालांकि Arogya Setu सेवा पहले ही एंड्रॉइड और आईओएस के लिए उपलब्ध करवा दी गई है, लेकिन अभी तक जियो फोन मॉडल के लिए जारी नहीं की गई थी, जिसको ध्यान में रखते हुए इसी हफ्ते सरकार ने जियो फोन और लैंडलाइन यूजर के लिए यह सेवा लॉन्च कर दी है, जिसके बाद अब सभी जियो यूजर आसानी से इस ऐप को अपने फोन में डाउनलोड कर सकेंगे और अपने आसपास covid नाइन्टीन प्रभावित व्यक्तियों की जानकारी रख सकेंगे। आपको बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बीते दिन सभी आम नागरिकों से आग्रह करते हुए Arogya Setu ऐप को डाउनलोड करने की अपील की थी। वहीं कुछ क्षेत्रों में इसे डाउनलोड करना भी अनिवार्य कर दिया गया है। ऑस्ट्रेलिया के विकेटकीपर बल्लेबाज एलेक्स कैरी ने महेंद्र सिंह धोनी जैसा बनने की जताई इच्छा। ऑस्ट्रेलिया के विकेटकीपर बल्लेबाज एलेक्स केरी ने महेंद्र सिंह धोनी की जमकर सराहना की है, जिसके तहत उन्होंने आईपीएल टीम दिल्ली कैपिटल्स के इंस्टाग्राम पेज पर लाइव होते हुए यह कहा है कि वो अगर महेंद्र सिंह धोनी जैसा आधा भी बन जाए तो इससे वह बहुत ज्यादा खुश होंगे। इसके साथ ही उन्होंने आगे यह भी कहा कि यह निश्चित रूप से चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान की तरह खेलना पसंद करेंगे। कैरी के अनुसार वह बेहद खुश होंगे अगर धोनी की तरह बल्लेबाजी कर पाए। इसके आगे उन्होंने यह भी कहा कि सिर्फ मैं ही नहीं धोनी की तरह बनना चाहता, बल्कि अगर आप किसी भी क्रिकेटर से पूछते हैं तो वह एम एस धोनी की तरह ही जरूर खेलना पसंद करेंगे। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है शुभम कुमार, सुशांत कुमार, विपुल कुमार, अविनाश सिंह, अनिकेत मिश्रा, प्रमोद झा, आनंद कुमार, आशीष कुमार, आलोक कुमार, तेजस रोशन, आरती सिन्हा, चंद्रशेखर कुमार, बालाजी राव, प्रशांत किशोर, विकी कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए। लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, Bihar सरकार द्वारा सभी जिलों को रेड और ऑरेंज जोन में डाले जाने के बाद क्या आपके जिले में नियमों का अच्छे से पालन हो रहा है या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।